नमः संस्कृताय मित्रों, मैं Dr Tanvi Singh अपने channel Eternal Edusense classes for Sanskrit में एक बार फिर आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज की क्लास में हम भाषा विज्ञान को देखेंगे, वो भी एक ही video में। तो भाषा विज्ञान एक ऐसा टॉपिक है जिसमें सभी संस्कृत की प्रतियोगात्मक परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं और ये कहीं ना कहीं ये टॉपिक हर स्टूडेंट से छूट जाता है क्योंकि बहुत सारे ग्रंथ पढ़ने होते हैं और सबको लगता है कि भाषा विज्ञान तो हो जाएगा, लेकिन आपके कोर्स में जितनी भी चीजें भाषा विज्ञान से दी हुई हैं, अगर आप उसको पढ़कर जाते हैं तो इससे जो बनने वाले पांच से सात प्रश्न हैं वो आपके गलत नहीं होंगे। तो भाषा विज्ञान आपके सभी संस्कृत की प्रतियोगात्मक परीक्षाओं में है। तो आप अगर संस्कृत की किसी किसी भी स्टेट की या कोई तैयारी कर रहे हैं, कोई भी फॉर्म भर रहे हैं, तो उसके लिए ये इम्पोर्टेंट है। तो वैसे तो मैंने ये दिया है कि UPTGT/PGT के लिए, लेकिन ये टॉपिक जो है सभी प्रतियोगात्मक परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो जो भी स्टूडेंट इसको देख रहे हैं वो इसको सिर्फ ये ना सोचे कि ये सिर्फ UPTGT/TGT में ही पूछता है, इसके अलावा ये नेट, जेआरएफ, असिस्टेंट प्रोफेसर, इसके अलावा अदर स्टेट के जितने भी एग्जाम है उसमें ये टॉपिक पूछा ही जाता है। तो ज्यादा समय न नष्ट करते हुए हम सीधे आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं जिसका नाम है भाषा विज्ञान। तो उसमें सबसे पहले हम देखेंगे भाषा की उत्पत्ति। तो आपको बस आ, सुनते चलना है और चीजें आपको एकदम आसानी से समझ में आती जाएंगी। इस video को अगर आप दो से चार बार देख लेते हैं तो इससे बनने वाले प्रश्न आपसे कभी भी गलत नहीं होंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे भाषा की उत्पत्ति। भाषा की उत्पत्ति यह विषय अत्यंत उलझा हुआ है। इस विषय पर विद्वानों ने जो विचार प्रस्तुत किए हैं वे अपूर्ण और अनिर्णयात्मक हैं। अब देखेंगे क्यों। भाषा उत्पत्ति के लिए दो बातें अनिवार्य हैं। कौन कौन सी? तो पहली बात जो अनिवार्य है वो है वाग यंत्र से ध्वनन या वर्णोच्चारण की क्षमता प्राप्त करना, और दूसरा उच्चरित ध्वनि का अर्थ के साथ संबंध स्थापित करने का प्रारंभ। प्रथम बात प्रायः सभी पशु पक्षियों एवं अन्य जीवों में प्राप्त होती है। पशु पक्षियों में स्पष्ट उच्चारण या व्यक्त वाक का अभाव है, अतः वे स्पष्ट रूप से बोलने में असमर्थ हैं। मनुष्य को बोलने की क्षमता जन्म से प्राप्त है, अतः वह जन्म से वाग यंत्र या वागिंद्रिय का प्रयोग करता है। दूसरी बात में शब्द और अर्थ के संबंध जानने की जिज्ञासा ही मुख्य विषय है।
भाषा उत्पत्ति विषयक समस्त सिद्धांत अनुमान पर आश्रित है एवं विज्ञान अनुमान पर आश्रित न होकर तथ्यों पर निर्भर होता है। यह दर्शन मानव विज्ञान या समाज विज्ञान का विषय होने के कारण भाषा विज्ञान इस दिशा में अपनी असमर्थता प्रकट करता है। सामान्य लोकप्रियता का विषय होने से इसके प्रस्तावित सिद्धांतों का वर्णन किया जा रहा है। तो हम अब इसके जितने भी सिद्धांत हैं उनको देखेंगे। तो सबसे पहला सिद्धांत है दिव्योत्पत्ति का सिद्धांत। अब इसके बारे में देख लीजिए, दिव्योत्पत्ति का सिद्धांत क्या है। यह सबसे प्राचीन मत है। इसके अनुसार जिस प्रकार परमात्मा ने मानव सृष्टि की, उसी प्रकार मानव के लिए एक परिष्कृत भाषा भी दी। दैवीय शक्ति ही इस सिद्धांत का मूल है। उसी दैवी शक्ति ने ही सृष्टि के प्रारंभ में ही वेदों का ज्ञान दिया, जिससे मानव अपना क्रियाकलाप चला सका। वेदों, उपनिषदों तथा अनेक दर्शन ग्रंथों में यह बात प्रमाणित है कि ईश्वर से ही वेदों की उत्पत्ति हुई। वेदों, उपनिषदों तथा अनेक दर्शन ग्रंथों में यह बात प्रमाणित है कि ईश्वर से ही वेदों की उत्पत्ति हुई। अब इस सिद्धांत की समीक्षा देखिए। इस सिद्धांत पर निम्न आपत्तियां की गई हैं। क्या क्या? पहला तो यह सिद्धांत तर्क या विज्ञान संगत नहीं है, केवल आस्था पर निर्भर है। तो यह सिद्धांत क्या है? तर्क या विज्ञान संगत नहीं है, केवल आस्था पर निर्भर है। दूसरा है, यदि भाषा ईश्वर प्रदत्त होती तो सृष्टि में भाषा भेद नहीं होता। तीसरा है, जर्मन विद्वान हेर्डर ने लिखा है कि यदि भाषा ईश्वरकृत होती तो यह अधिक सुव्यवस्थित और तर्कसंगत होगी। अधिकांश भाषाएं अव्यवस्थित और त्रुटिपूर्ण हैं। अब दिव्योत्पत्ति सिद्धांत के बाद हम दूसरा सिद्धांत देखेंगे, संकेत सिद्धांत। तो जो संकेत सिद्धांत है इसके बारे में देख लीजिए। इसे निर्णयवाद, निर्णय सिद्धांत तथा स्वीकारवाद आदि नामों से जाना जाता है। तो ये कभी कभी पूछ देता है कि निर्णयवाद या निर्णय सिद्धांत या स्वीकारवाद किस सिद्धांत को इस नाम से जाना जाता है। तो जो संकेत सिद्धांत है उसे निर्णयवाद, निर्णय सिद्धांत और स्वीकारवाद आदि अनेक नामों से जाना जाता है। इस सिद्धांत के प्रवर्तक 18वीं शताब्दी के फ्रेंच विद्वान रूसो हैं। इनके अनुसार व्यक्ति प्रारंभ में संकेतों के माध्यम से अपना अभिप्राय व्यक्त करता था तथा बाद में सामूहिक रूप से वस्तुओं की संज्ञा दी गई। इसे सामाजिक समझौता कहा जा सकता है। इसकी समीक्षा इस प्रकार है। इस सिद्धांत की कुछ न्यूनताएं हैं। क्या-क्या?
बिना भाषा के सभा का आयोजन और विचार विनिमय कैसे हुआ? दूसरा, संकेत शब्दों के निर्माण के लिए क्या आधार था? किसी व्यक्ति का सुझाव मान लिया गया या फिर सबके अलग-अलग मत थे? तीसरा, यदि भाषा के बिना सभा का आयोजन, संकेत निर्माण एवं संकेतों की सामाजिक संपुष्टि हो सकती है तो भाषा की क्या आवश्यकता रह जाती है? अतः यह सिद्धांत मान्य नहीं है। अब तीसरा बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्धांत है जिसका नाम है रणन सिद्धांत। इस सिद्धांत को धातु सिद्धांत, अनुकरण सिद्धांत, अनुरणन मूलकतावाद, अनुरणात्मक अनुकरण, डिंग डोंगवाद आदि नामों से निर्दिष्ट किया गया है। तो ये जितने भी नाम बता रहे हैं ये आप लोग याद कर लीजिएगा। कभी कभार दे देता है कि धातु सिद्धांत किसको कहा जाता है या अनुकरण सिद्धांत किसको कहा जाता है, अनुरणन मूलकतावाद किसे कहा जाता है, या अनुरणात्मक अनुकरण का एक अन्य नाम भी है, या डिंग डोंगवाद आदि नामों से किसे निर्दिष्ट किया गया है। तो रणन सिद्धांत को इन सभी नामों से निर्दिष्ट किया गया है। तो ये आपको याद कर लेना है कि इस सिद्धांत को धातु सिद्धांत, अनुकरण सिद्धांत, अनुरणन मूलकतावाद, अनुरणात्मक अनुकरण, डिंग डोंगवाद आदि नामों से निर्दिष्ट किया गया है। इस सिद्धांत के मूल प्रवर्तक का नाम पूछ देता है तो इस सिद्धांत के मूल प्रवर्तक प्लेटो थे तथा इसे हेंस और मैक्स मूलर ने व्यवस्थित किया। तो ये भी पूछ देता है कि इस सिद्धांत के प्रवर्तक कौन थे, तो प्लेटो, और इसको हेंस और मैक्स मूलर ने व्यवस्थित किया। इस मत के अनुसार प्रकृति में एक सामान्य नियम है, किसी वस्तु पर चोट मारने पर एक विशेष ध्वनि होती है, यह ध्वनि ही उसकी विशेषता है, इसी ध्वनि को रणन कहा जाता है। तो <clears throat> किसी वस्तु पर चोट मारने पर एक विशेष ध्वनि होती है, यह ध्वनि ही उसकी विशेषता है और इसी ध्वनि को रणन कहा जाता है। अब इस सिद्धांत की समीक्षा को देख लेंगे। इस सिद्धांत में इतने दोष थे कि बाद में मैक्स मूलर ने इसे छोड़ दिया। इस बात का कोई प्रमाण नहीं है कि किसी किस वस्तु से मस्तिष्क में कौन सी ध्वनि झनकृत हुई। इस बात का कोई प्रमाण नहीं है कि किस वस्तु से मस्तिष्क में कौन सी ध्वनि झनकृत हुई। यह सिद्धांत शब्द और अर्थ में रहस्यात्मक स्वाभाविक संबंध मानता है। शब्द और अर्थ का सांकेतिक संबंध है, न कि स्वाभाविक। यह मत अस्वीकृत होने पर भी रोचकता के लिए प्रचलित है। अगला सिद्धांत है ध्वन्य ध्वन्युकरण सिद्धांत, यानी ध्वनि अनुकरण सिद्धांत। तो इस सिद्धांत के अन्य नाम भी हैं, क्या क्या? अनुकरण सिद्धांत, ध्वन्यात्मकानुकरण सिद्धांत, अनुकरण मूलकतावाद, शब्दानुकरणवाद, भोभोवाद। तो ये सब ध्यान रखिएगा, भोभोवाद पूछ देता है किसको कहा जाता है, तो ध्वन्युकरण सिद्धांत को भोभोवाद भी कहते हैं। अब देखिए, कुत्ते की ध्वनि, कुत्ते की ध्वनि को अंग्रेजी में भो वो कहते हैं, अतः हिंदी में भो भोवाद हुआ। इस सिद्धांत का अभिमत है कि प्राकृतिक वस्तुओं, पशु पक्षियों आदि की ध्वनि ध्वनि के अनुकरण पर विभिन्न वस्तुओं के नाम रखे जाते हैं। जो वस्तु जैसी ध्वनि करती है उसका वैसा ही नाम पड़ता है, जैसे काव काव से काक या कौआ, कुकू से कोयल, झरझर से झरना। अब इस सिद्धांत की समीक्षा देख लीजिए। विश्व की भाषाओं में ध्वन्युकरण वाले शब्दों की संख्या एक प्रतिशत भी नहीं है, अतः यह भाषोत्पत्ति संबंधी उचित समाधान नहीं है। प्रोफेसर रेनन की आपत्ति है कि यदि मनुष्य पक्षियों जैसे तुच्छ जीवों के शब्दों का अनुकरण करके भाषा बना सकता है तो वह पशु पक्षियों से निकृष्ट सिद्ध होता है। कुछ भाषाओं में ध्वन्युकरण शब्द है ही नहीं, जैसे उत्तरी अमेरिका की अथवस्कन भाषा। आंशिक रूप से स्वीकार्य होते हुए भी यह मत संपूर्ण रूप से स्वीकार नहीं है। अब अगला सिद्धांत है आवेग सिद्धांत। इस सिद्धांत को मनोभावाभिव्यक्तिवाद, मनोराग व्यंजक शब्द मूलकतावाद, पूह पूह सिद्धांत, मनोभावाभिव्यंजकतावाद आदि के नाम से जाना जाता है। इसके अनुसार आरंभ में मनुष्य भाव प्रधान था और प्रसन्नता, दुख, विस्मय, घृणा आदि के भाववश उसके मुख से ओ, छी, धिक, आह आदि शब्द सहज ही निकले। धीरे धीरे इन्हीं से भाषा का विकास हुआ। समीक्षा। अब इस सिद्धांत की समीक्षा देखेंगे। इसको मानने में निम्न कठिनाइयां हैं। क्या क्या? ये शब्द विचार पूर्वक प्रयुक्त नहीं होते हैं, बल्कि आवेग की तीव्रता में अनायास निकल पड़ते हैं। भिन्न भिन्न भाषाओं में ऐसे शब्द एक रूप में नहीं मिलते। यदि यदि स्वभावतः निकलते तो सभी मनुष्यों में लगभग एक समान होते। भाषा में आवेग शब्दों की संख्या, भाषा में आवेग शब्दों की संख्या 40-50 से अधिक नहीं होगी। इन शब्दों से पूरी भाषा पर प्रकाश नहीं पड़ता, अतः इनको पूर्णतः भाषा का अंग नहीं माना जा सकता। यह भी समस्या को समाप्त करने में असमर्थ है। अगला सिद्धांत है श्रम ध्वनि सिद्धांत। इसे यो हे होवाद, श्रम परिहरण मूलकतावाद भी कहा जाता है। इनके प्रतिपादक न्यावर यानी न्या, न्यावर नवारे नामक भाषा शास्त्री हैं। इनके अनुसार परिश्रम का कार्य करते समय सांस तेज़ी से बाहर भीतर आने जाने साथ साथ स्वर तंत्रियों को विभिन्न रूपों में कंपित होने एवं तदनुकूल ध्वनियाँ उच्चरित होने से कार्य करने वाले को राहत मिलती है। उदाहरण, कपड़ा धोते समय धोबी हियो या छियो कहता है और मजदूर आदि हो हो हु हु कहते हैं। अब इस सिद्धांत की समीक्षा देख लेंगे। यह मत भाषा की उत्पत्ति के लिए सर्वथा असंतोषजनक है। शारीरिक परिश्रम जन्य ये शब्द निरर्थक हैं। भाषा की उत्पत्ति के लिए सार्थक शब्दों की आवश्यकता है। अर्थहीन शब्दों से भाषा की उत्पत्ति नहीं हो सकती। यह मत सबसे निकृष्ट और अग्राह्य है। अब हम अगला सिद्धांत देखेंगे जिसका नाम है इंगित सिद्धांत। इस सिद्धांत के प्रवर्तन का श्रेय पॉलिनेशियन भाषा विद्वान डॉक्टर राय को है। डार्विन भी इसके समर्थक हैं। प्रोफेसर रिचर्ड इसे मौखिक इंगित सिद्धांत कहते हैं। इस मत के अनुसार प्रारंभ में मानव ने अपनी आंगिक चेष्टाओं का ही वाणी के द्वारा अनुकरण किया और भाषा बनी। जैसे जैसे पानी पीने के समय मुँह से पा जैसी ध्वनि हुई, अतः पा का अर्थ पीना हुआ। अब इस सिद्धांत का समीक्षा देख लीजिए। अपने अनुकरण पर शब्द रचना हास्यास्पद है। दूसरे के अनुकरण पर शब्द रचना मान्य हो सकती है। हाथ, पैर, ओष्ठ आदि के आधार पर शब्द रचना की कल्पना निर्मूल है। इंगित सिद्धांत पर बने शब्दों की संख्या भाषा में बहुत कम है, यह सिद्धांत भी सारहीन है। अगला सिद्धांत है संपर्क सिद्धांत। इस मत के प्रतिपादक जी रेवेज हैं, जो मनोविज्ञान के विद्वान थे। तो संपर्क सिद्धांत के प्रतिपादक जी रेवेज हैं, जो मनोविज्ञान के विद्वान थे। इनके मतानुसार मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, उसमें पारस्परिक संपर्क की प्रवृत्ति जन्म सिद्ध है। प्रारंभ में भूख आदि की अभिव्यक्ति के लिए मौखिक और सांकेतिक अभिव्यक्ति का सहारा लिया होगा। उनसे जो ध्वनियाँ निकली वे धीरे धीरे भाषा बनी। इस सिद्धांत की समीक्षा इस प्रकार है। प्रोफेसर रेवेज का यह सिद्धांत बाल मनोविज्ञान, जीव मनोविज्ञान और आदिम प्राणी मनोविज्ञान पर आश्रित है एवं तर्क संगत भी है। कुछ अन्य भाषा शास्त्री भी इस मत को अमान्य नहीं करते, किंतु भाषोत्पत्ति के प्रश्न को अनिर्णित मानते हैं।
संगीत सिद्धांत, इसको प्रेम सिद्धांत, सिंग सॉन्ग थ्योरी, वो वो थ्योरी भी कहा जाता है। डार्विन, स्पेंसर एवं एस्पर्सन ने इसे कुछ रूपों में माना था। इनके सिद्धांत के अनुसार मानव के संगीत से भाषा की उत्पत्ति हुई। अब इस सिद्धांत की समीक्षा देख लीजिए। गुनगुनाने ते गुनगुना गुनगुनाने से भाषा की उत्पत्ति होना केवल अनुमान पर आश्रित है, इसका कोई प्रमाण नहीं है। प्रारंभिक व्यक्ति गुनगुनाता था, इसका भी कोई पुष्ट आधार नहीं है, अतः यह सिद्धांत भी अस्वीकार्य है। अगला सिद्धांत है प्रतीक सिद्धांत। इस सिद्धांत में माना जाता है कि संयोग से किसी शब्द का किसी अर्थ से संबंध हो जाता है और वह शब्द उस अर्थ का प्रतीक हो जाता है। भाषा विज्ञान में ऐसे शब्दों को नर्सरी शब्द कहते हैं, जैसे माता, पिता, बाबा आदि। अब इस सिद्धांत की समीक्षा देखेंगे। प्रतीक सिद्धांत मूलतः भाषा के प्रारंभिक शब्दों की व्याख्या करता है। भाषा में नर्सरी शब्द आए, ये भी सत्य है। यह स्थूल शब्दों की उत्पत्ति बता सकता है, सूक्ष्म अर्थ के बोधक शब्दों की उत्पत्ति बनाने में, बताने में असमर्थ है। अगला है समन्वय सिद्धांत। तो जितने भी सिद्धांत हैं इनके प्रवर्तक जरूर पूछता है, तो प्रवर्तक का नाम आप लोग जरूर याद कर लीजिएगा। इस सिद्धांत के प्रवर्तक प्रसिद्ध भाषा शास्त्री हेनरी स्वीट हैं। तो जितने भी सिद्धांत हैं उसके नाम ने नाम के सामने हेनरी जितने भी प्रवर्तक हैं उनका आप लोग नाम लिख लेंगे तो आपको याद करने में आसानी रहेगी। तो समन्वय सिद्धांत के प्रवर्तक हैं हेनरी स्वीट। इन्होंने नए सिद्धांत की अपेक्षा सर्व सिद्धांत संकलन को अधिक उपयुक्त समझा है। उनके अनुसार यदि सभी सिद्धांतों में से आवश्यक तत्व को तो यदि सभी सिद्धांतों में से आवश्यक तत्व को एकत्रित कर लिया जाए तो भाषा की उत्पत्ति संबंधी समस्याओं का निराकरण हो सकता है। अब इस सिद्धांत की समीक्षा देख लेंगे कि भाषा की उत्पत्ति समझाने के लिए अन्य कोई एकमत शुद्ध न होने से सबका समन्वय उपयुक्त माना गया। यह सिद्धांत सामान्यतः निर्विरोध रूप से स्वीकार किया जाता है। अगला सिद्धांत है प्रतिभा सिद्धांत। प्रतिभा सिद्धांत के संस्थापक आचार्य भर्तृहरि हैं। वाक्यपदीय में भर्तृहरि ने प्रतिभा को विश्व की आत्मा माना है और उसे सर्वशक्ति संपन्न बताया है। इस प्रकार भाषा की उत्पत्ति मनुष्य की प्रतिभाओं से हुई है। भर्तृहरि पूर्व जन्म के संस्कारों को भी भाषोत्पत्ति का कारण मानते हैं। इस सिद्धांत की समीक्षा मनुष्यों में कोई मौलिक उद्भावना या शक्ति नहीं थी, अतः भाषोत्पत्ति संबंधी समन्वय सिद्धांत ही सर्वथा उत्कृष्ट है। अब हम देखेंगे संस्कृत भाषा का उद्भव और विकास।
तो जितने सिद्धांत थे उसको आप जो देख लीजिएगा, उनके जितने भी प्रवर्तक हैं उनका नाम याद कर लीजिएगा, उनको किस किस नाम से जाना जाता है उसको भी देख लीजिएगा। तो जितने भी सिद्धांत बताए हैं उसमें ऐसे ही प्रश्न बनते हैं। तो अब हम देखेंगे संस्कृत भाषा भाषा का उद्भव और विकास। संस्कृत भाषा भारत यूरोपीय अथवा भारत जर्मनीय परिवार की प्रमुख भाषाओं में है। संस्कृत के मूल स्रोत के संबंध में चाहे जो भी कल्पनाएं की जाएं, किंतु इसके भाषाई इतिहास का प्रारंभ इसके प्राचीनतम रूप ऋग्वेद से ही मानना होगा। अवेस्ता और हित्ती भाषाओं के दो ऐसे रूप हैं जो कि ऋग्वेद से काफी बाद के होने पर भी वैदिक भाषा के प्राग वैदिक रूपों की झांकी प्रस्तुत कर सकते हैं। संस्कृत आर्यों की भाषा थी और आर्य का मूल निवास भारत ही है। इस बात को पश्चिमी देश नहीं मानते हैं, क्योंकि पूरे विश्व को सभ्य और शिक्षित करने के ठेकेदार सिर्फ मिस्र, यूनान आदि देश ही हो सकते हैं। भारोपीय भाषा विज्ञानी संस्कृत के उस मूल रूप की स्थिति एशिया या यूरोप में चाहे जहां मानने की बात कहें, किंतु संस्कृत से भाषा के जिस रूप का बोध होता है उसका जन्म एवं पोषण भारत की इसी भूमि पर हुआ था, इसमें कोई संदेह नहीं है। सौभाग्य की सौभाग्य की बात है कि संस्कृत विश्व की एक ऐसी पुरातन भाषा है जिसके साहित्य भंडार में विश्व की प्राचीनतम लिखित सामग्री प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है, जिसके साहित्यिक भगीरथी का प्रवाह कई हजार वर्षों से निरवच्छिन्न रूप से रूप में प्रवाहमान रहा है। यद्यपि उसके भाषिक विकास की प्रक्रिया प्रक्रिया अवश्य ही आज से लगभग ढाई हजार वर्ष पूर्व एक बिंदु पर आकर स्थिर सी हो गई थी। ऋग्वैदिक काल के उपरांत हमें इसके विकास के विभिन्न स्तरों के रूप अपेक्षाकृत अधिक स्पष्ट रूप से दृष्टिगोचर होने लगते हैं। ऋग्वेद तथा अथर्ववेद के मंत्रों की भाषा, संहिताओं तथा ब्राह्मण ग्रंथों की भाषा, ब्राह्मणों तथा सूत्रों एवं उपनिषदों की भाषा, उपनिषदों तथा महाकाव्यों की भाषा की पारस्परिक तुलना करने पर स्पष्ट हो जाता है कि संस्कृत में एक जीवित भाषा में कालक्रम से होने वाले परिवर्तनों के समान उल्लेख्य परिवर्तन घटित हो रहे थे। संस्कृत भाषा के विकास स्तर को तीन स्तरों में देखा जा सकता है। पहला वैदिक, दूसरा उत्तर वैदिक और तीसरा लौकिक। वैदिक के अंतर्गत संहिताओं तथा ब्राह्मण ग्रंथों की भाषा को, उत्तर वैदिक में आरण्यकों, उपनिषदों एवं सूत्र साहित्यों की भाषा को रखा जा सकता है।
इसके बाद ही साहित्यिक एवं शास्त्रीय भाषा को लौकिक के अंतर्गत रखा जा सकता है। लौकिक साहित्य ग्रंथ रामायण है। रामायण काल से लेकर वर्तमान समय तक संस्कृत का विकास हो रहा है। इस प्रकार संस्कृत भाषा रूपी गंगा को वैदिक काल से लेकर वर्तमान काल तक पहुँचने में अनेक मार्गों का अनुसरण करना पड़ा है। अब हम देखेंगे भारोपीय परिवार। भारतीय यूरोपीय यानी भारोपीय, भारोपीय का मतलब क्या होगा? भारतीय और यूरोपीय, इसको मिश्रित करके बोल रहे हैं भारोपीय। तो भारत यूरोपीय से मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषाओं की सामान्य रूपरेखा। अब यहाँ पे एक एक पॉइंट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। विश्व भाषाओं के पारिवारिक वर्गीकरण के अनुसार 18 भेद माने गए हैं। ये संख्या पूछ देता है कि कितने भेद माने गए हैं, तो आपको ये संख्या याद रखनी है कि 18। फिर इन 18 भाषाओं को चार भूखंडों में बांटा गया है। पहला है यूरेशिया यानी यूरोप एशिया, फिर है अफ्रीका, फिर है प्रशांत महासागरीय भूखंड और चौथा है अमेरिका भूखंड। तो आपको ये जो भूखंड है चारों 18 भाषाओं के, इसको याद रखना पड़ेगा। यूरेशिया, इसमें यूरोप और एशिया आएगा, फिर है अफ्रीका, फिर है प्रशांत महासागरीय भूखंड और फिर है अमेरिका भूखंड। यूरेशिया भूखंड के अंतर्गत ही भारोपीय परिवार की गणना की जाती है। विश्व के भाषा परिवारों में भारोपीय परिवार का सबसे अधिक महत्व है। इसके मुख्य कारण निम्न है। तो पहला मुख्य कारण है प्रयोगाधिक्य। इस परिवार की भाषाओं के बोलने वालों की संख्या सबसे अधिक है, यानी प्रयोग का आधिक्य है। फिर है भौगोलिक व्यापकता। प्रायः सारे विश्व में इस परिवार की भाषाएँ बोली जाती हैं। अगला है सांस्कृतिक उत्कर्ष। इस परिवार के लोग सभ्यता और संस्कृति में विश्व के में सबसे अग्रणी हैं। फिर है भाषा वैज्ञानिक उत्कर्ष। भाषा विज्ञान एवं भाषा शास्त्र के अभ्युदय का सर्वाधिक श्रेय इसी परिवार को है। संस्कृत, अंग्रेजी, जर्मन और फ्रेंच में सर्वाधिक भाषा शास्त्रीय चिंतन हुआ। फिर है तुलनात्मक भाषा विज्ञान का जन्मदाता। भारोपीय परिवार की विभिन्न भाषाओं के तुलनात्मक अध्ययन से ही तुलनात्मक भाषा विज्ञान का जन्म हुआ है। भारोपीय परिवार के विभिन्न नाम। भारोपीय परिवार के विभिन्न नाम समय समय पर सुझाए गए हैं, जिस इनमें प्रमुख चार नाम हैं। पहला है इंडो जर्मनिक या भारतीय जर्मनिक परिवार, दूसरा है आर्य परिवार और तीसरा है भारोपीय परिवार।
भारोपीय परिवार यह नाम अत्यंत प्रचलित हुआ, अतः इसे ही अपनाया गया। यह नाम सर्वप्रथम फ्रेंच विद्वानों ने दिया। और चौथा है भारत हित्ती परिवार। भारोपीय परिवार की शाखाएं। भारोपीय शब्द भारत यूरोपीय का मूल रूप है। यह इंडो यूरोपियन अनुवाद है। इस परिवार में भारतवर्ष से लेकर यूरोप तक फैली हुई भाषाओं का संग्रह है। इस परिवार में दस शाखाएं हैं। तो ये दसों शाखाएं का नाम आपको याद रखना पड़ेगा। किन्हीं तीन का दे देगा, एक गलत दे देगा, किन्हीं चार का दे देगा, कूट मिलाने के लिए दे देगा, तो आपको ये दसों शाखाएं याद रखनी है। भारत ईरानी आर्य, आर्यन इंडो ईरानी, Balto Slavic, Balto Slavic, Lacto Slavic, आर्मीनी आर्मीनियन, अल्बानी अल्बानियन, इले इलियारी इलयारियन, फिर है ग्रीक, ग्रीक हेलेनिक, फिर है केल्टिक, फिर है जर्मनिक ट्यूटोनिक, जर्मनिक ट्यूटोनिक, फिर है इटालिक, हिटाइट और तोखारी। तो आप फिर से देख लीजिए, भारत ईरानी आर्य, बाल्टोस्लाविक, आर्मीनी, अल्बानी, ग्रीक, केल्टिक, जर्मानिक, स्लाविक, तो जर्मानिक, ट्यूटोनिक, इटालिक, हिटाइट, तोखारी। तो ये दसों शाखाएं आपको याद करनी है। भारत ईरानी, बाल्टोस्लाविक, आर्मीनी, अल्बानी, Greek, Celtic, Germanic, Italic, Hittite, Tokhari. अब है केंटुम और शतम वर्ग। भारोपीय परिवार की भाषाओं को ध्वनि के आधार पर दो भागों में विभक्त किया जाता है, केंटुम, शतक, शतम, केंटुम और शतम। इस विभाजन का श्रेय प्रोफेसर अस्कोली को है। ठीक है, सभी भारोपीय भाषाओं को दो भागों में विभक्त किया गया है। प्रथम चार परिवार शतम वर्ग में आते हैं और शेष छह परिवार केंटुम वर्ग में आते हैं। तो जितना भी भारोपीय भाषाएं हैं उनको दो भागों में विभक्त किया गया है। तो जो प्रथम चार परिवार है वो शतम वर्ग में आते हैं और शेष छह परिवार केंटुम वर्ग में आते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ वो चार्ट। तो ये जो प्रथम चार परिवार है ये शतम वर्ग में आते हैं, भारत ईरानी, बाल्टोस्लाविक, आर्मीनी, अल्बानी। और शेष ये जो छह हैं, Greek, Celtic, Germanic, Italic, Hittite और तोखारी, ये केंटुम वर्ग में आते हैं। तो इसको आप लोग देख लीजिएगा।
तो जैसा कि हमने बता दिया कि प्रथम चार परिवार शतम वर्ग में आते हैं और शेष छह परिवार केंटुम वर्ग में। सौ के लिए मूल भारोपीय भाषा शब्द कमतोम कमतोम माना जाता है। सौ के लिए मूल भारोपीय भाषा का शब्द कमतोम माना जाता है। मूल भारोपीय शब्द कमतोम कमतोम बराबर शतम। शतम वर्ग, अब हम देखेंगे शतम वर्ग और केंटुम वर्ग। संस्कृत में सबसे पहले हम यहाँ पे शतम वर्ग में देख लेंगे। संस्कृत में सतम, अवेस्ता में सतम, फारसी में सद, हिंदी में सौ, रूसी में इस्तो, लिथुआनियन में इस जमतास। अब केंटुम वर्ग में देख लीजिए सौ के लिए लैटिन में केंटुम, ग्रीक में हेक्टोन, केल्टिक में केत, तोखारी में कंध, गाथिक में हुंड, जर्मन में हुंडर्ट, फ्रेंच में सम, इटालियन में केंतो। भारोपीय परिवार विभाजन। भारोपीय परिवार को केंटुम और शतम वर्ग के आधार पर निम्न प्रकार से बांटा गया है। शतम वर्ग में आएगा भारत ईरानी, बाल्टोस्लाविक, आर्मीनी, अल्बानी। ये याद कर लीजिए, शतम वर्ग में आएगा भारत ईरानी, बाल्टोस्लाविक, अर्मीनी, अल्बानी। जैसा कि हमने बताया था कि प्रथम चार जो है वो शतम वर्ग में आते हैं और शेष छह जो केंटिम वर्ग में आएगा। तो केंटुम में आएगा Greek, Celtic, Germanic, Italic, Hittite और तोखारी। भारोपीय परिवार की विशेषताएं हम देखेंगे। रचना की दृष्टि से भारोपीय परिवार क्लिष्ट योगात्मक है। इस परिवार की मूल भाषाएं संस्कृत, ग्रीक, लैटिन आदि संयोगात्मक थी, परंतु इनसे विकसित आधुनिक भाषाएं हिंदी, अंग्रेजी आदि वियोगात्मक हो गई। भारोपीय भाषाओं की धातुएं प्रायः एकाक्षर थीं। इन भाषाओं में संस्कृत में प्रत्यय दो प्रकार के थे, कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। कृत जो सीधे धातु से जोड़े जाते थे, इन्हें प्राइमरी सफिक्स कहते हैं, जैसे भू धन त भूत। तद्धित ये शब्दों से जुड़ते हैं, जैसे भूत धन इक भौतिक। इन्हें सेकेंडरी सफिक्स कहते हैं। शब्द या धातु से पद बनाने के लिए दो प्रकार से प्रत्यय लगते हैं। सुप।
सुप प्रत्यय शब्दों से। तो सुप जो है केस इंडिकेटिंग सफिक्स शब्दों से, और तिंग ये वर्बल सफिक्स धातुओं से। पदों का ही वाक्य में प्रयोग होता था। पदों को समस्त कर बृहत पद बनाने की प्रवृत्ति मूल भारोपीय भाषा में थी, वह भारोपीय परिवार में भी रही। मूल भारोपीय भाषा में उदात्त स्वर के कारण स्वर भेद, गुण वृद्धि दीर्घ होता था। भारोपीय भाषाओं में मूल प्रत्ययों का लोप हो गया और स्वर परिवर्तन से ही अर्थ परिवर्तन का काम लिया जाने लगा। अंग्रेजी धातुओं में ड्रिंक, ड्रैंक, ड्रंक, संस्कृत में देव, दैव, विधि, वैध, कुमार, कौमार। भारोपीय भाषा में प्रत्ययों की अधिकता है। मूल भाषा से पृथक होकर अनेक भाषाएं विकसित हुई। विश्व भाषा परिवारों में भारोपीय भाषा परिवार का सबसे अधिक महत्व है। भारोपीय परिवार में भी आर्य परिवार या आर्य शाखा का सर्वाधिक महत्व है। तो हम देखेंगे सतम वर्ग। भारत ईरानी आर्य, बाल्टो स्लाविक, आर्मीनी, अल्बानी, ये चार शाखाएं इसमें थी। तो इसमें हम आर्य या भारत ईरानी शाखा को पहले देखते हैं। प्राचीनतम साहित्य। विश्व का प्राचीनतम ग्रंथ ऋग्वेद अपने शुद्ध और प्राचीनतम रूप में संस्कृत में उपलब्ध है। समस्त वैदिक साहित्य इसी शाखा में प्राप्त है। पारसियों का धर्म ग्रंथ अवेस्ता इसी शाखा में प्राप्त है। प्राचीन वर्णमाला एवं ध्वनियां मूल भारोपीय भाषा की प्राचीन ध्वनियों के निर्धारण में संस्कृत और अवेस्ता का असाधारण योगदान है। प्राचीन संस्कृत एवं सभ्यता। विश्व की प्राचीनतम संस्कृति और सभ्यता का सर्वांगीण इतिहास संस्कृत और अवेस्ता भाषा के साहित्य से प्राप्त होता है। भारत भाषा शास्त्रीय दिन। भाषा शास्त्र को ध्वनि विज्ञान, पद विज्ञान, व्याकरण, अर्थ विज्ञान का मौलिक आधार संस्कृत से ही प्राप्त होता है। भारतीय आर्य भाषाएं, इसका काल विभाजन हम देखेंगे। सबसे पहले भारतीय आर्य भाषाओं को काल की दृष्टि से तीन भागों में बांटा गया है। प्राचीन भारतीय आर्य भाषाएं 2500 ईस्वी पूर्व से 500 ईस्वी पूर्व तक और मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषाएं 500 ईस्वी पूर्व से 1000 ईस्वी तक।
और तीसरा है आधुनिक भारतीय आर्य भाषाएं एक हजार से वर्तमान समय तक। प्राचीन भारतीय आर्य भाषाएं विकास क्रम के अनुसार प्राचीन भारतीय आर्य भाषाओं को दो भागों में बांटा गया है, वैदिक संस्कृति, लौकिक संस्कृत। वैदिक संस्कृत वैदिक संस्कृत को ही वैदिक, वैदिकी, छंदस तथा छांदस आदि नामों से भी जाना जाता है। प्राचीनतम रूप से ऋग्वेद में मिलता है। अन्य वेदों का समय इसके बाद ही माना जाता है। समस्त प्राचीनतम संस्कृत वांग्मय वैदिक संस्कृत में मिलता है। वैदिक भाषा की पद रचना श्लिष्ट योगात्मक थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको याद कर लीजिए, पूछता है वैदिक भाषा की पद रचना कैसी थी, तो वैदिक भाषा की पद रचना श्लिष्ट योगात्मक थी। धातु रूपों में लेट लकार का प्रयोग होता था। संस्कृत में संगीतात्मक स्वर की प्रधानता थी। लौकिक संस्कृत संस्कृत का सबसे प्राचीन एवं आदि काव्य वाल्मीकि रामायण 500 ईस्वी पूर्व का है। महाभारत, पुराण, काव्य, नाटक आदि ग्रंथ 500 ईस्वी पूर्व से आज तक अविच्छिन्न एवं अविहत गति से अपना गौरव स्थापित किए हुए हैं। यास्क, पतंजलि, कात्यायन, भास, कालिदास आदि के लेखों से यह स्वतः सिद्ध होता है कि ईसा पूर्व तक संस्कृत लोक व्यवहार की भाषा थी। संस्कृत में ही समस्त प्राचीन ज्ञान, विज्ञान, कला, पुराण, काव्य, नाटक आदि हैं। संस्कृत ने न केवल भारतीय भाषाओं को अनुप्राणित किया अपितु विश्व भाषाओं, मुख्यतया भारोपीय भाषाओं को भी प्रभावित किया। मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषाएं। मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषाओं को तीन भागों में बांटा गया है। प्राचीन प्राकृत या पाली 500 ईस्वी पूर्व से 100 ईस्वी तक, मध्यकालीन प्राकृति प्राकृत 100 ईस्वी से 500 ईस्वी तक, परकालीन प्राकृत या अपभ्रंश 500 ईस्वी से 1000 ईस्वी तक। आधुनिक भारतीय आर्य भाषाएं। पश्चिमी हिंदी, इसकी पांच प्रमुख बोलियां हैं: खड़ी बोली, ब्रजभाषा, बांगरू, कन्नौजी, बुंदेली। राजस्थानी, इसका विकास शौरसेनी के नागर अपभ्रंश से हुआ है। पिंगल के अनुकरण पर राजस्थानी में डिंगल काव्य की रचना हुई। इसकी चार प्रमुख बोलियां हैं: मारवाड़ी, जयपुरी, मालवी, मेवाती। फिर गुजराती। अगला है मराठी। चार बोलियां मुख्य हैं: देसी, कोंकणी, नागपुरी, बरारी। फिर है बिहारी। तीन प्रमुख भाषाएं हैं: भोजपुरी, मैथिली, मगही। फिर है बंगाली, उड़िया, असमी।
पूर्वी हिंदी, इसकी तीन बोलियां हैं, अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी। फिर है लहदा यानी लहदी। लहदा का अर्थ है पश्चिमी। इसकी चार प्रमुख बोलियां हैं, केंद्रीय बोली, दक्षिणी मुल्तानी, उत्तर पूर्वी पोठवारी, उत्तर पश्चिमी धन्नी। फिर है सिंधी, इसकी पांच बोलियां हैं, बिचौली, सिरायकी, लाड़ी, थरेली, कच्छी। फिर है पंजाबी। उसके बाद है पहाड़ी, इसके तीन भाषा वर्ग हैं, पश्चिमी, इसमें तीस बोलियां हैं। फिर है मध्य, इसमें दो हैं, एक गढ़वाली, एक कुमायूनी। फिर है पूर्वी नेपाली, यह नेपाल की राजभाषा है। मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषाएं। प्राचीन प्राकृत या पाली 500 ईस्वी से 100 ईस्वी तक। प्राचीन प्राकृत या पाली प्रथम प्राकृत तृतीय शताब्दी ईस्वी पूर्व से प्रथम शती ईस्वी तक के शिलालेख इसके अंतर्गत आते हैं। पाली बौद्ध ग्रंथ, महावंश, जातक आदि कथाएं, प्राचीन जैन सूत्रों की भाषा, प्रारंभिक नाटकों की भाषा प्राकृत रही। प्राचीन प्राकृत को प्रथम प्राकृत भी कहते हैं। प्राकृत की उत्पत्ति संस्कृत से, प्रकृति का अर्थ है मूल भाषा संस्कृत, उससे उत्पन्न भाषा प्राकृत है। प्राकृत भाषा के सभी प्राचीन वैयाकरणों ने प्राकृत की उत्पत्ति संस्कृत से मानी है। प्रकृति ही संस्कृतम तत्र भवम तत् आगतम वा प्राकृतम, हेमचंद्र। प्रकृति ही संस्कृतम तत्र भवम प्राकृतम उच्यते प्राकृत सर्वस्व। प्रकृति ही संस्कृतम तत्र भवत्वात् प्राकृतम स स्मृतम प्राकृत चंद्रिका। प्राकृतस्य तु स्वयमेव संस्कृतम योनि प्राकृत संजीवनी। नाट्य शास्त्रकार भरत मुनि ने यह कहा है कि संस्कृत भाषा के शब्दों का ही विकृत एवं परिवर्तित रूप प्राकृत भाषा है। पाली की व्युत्पत्ति। डॉक्टर मैक्स वैलेसन ने पाटली पाटलिपुत्र से पाली की उत्पत्ति मानी है। पाटली, पाडली, पाली। भिक्षु जगदीश कश्यप ने पर्याय बुद्धोपदेश शब्द से पाली की उत्पत्ति मानी है। पर्याय से पलियाय, पलियाय से पलियाय, पालियाय उससे पाली। अमरकोश के टीकाकार भानुजी दीक्षित ने पाल पाल रक्षणे से पाली शब्द माना है। पाल धन ई बराबर पाली। आचार्य बुद्धघोष और आचार्य धम्मपाल ने छठी शती शती ईस्वी ने पाली शब्द का प्रयोग बुद्ध वचन या मूल त्रिपिटक के लिए किया है। उससे यह शब्द पाली भाषा के लिए आया है। अभिधान अभिधानप दीपिका ने पा धातु से पाली शब्द माना है। पा पालेति रक्षतीति पाली, जो रक्षा करती है या पालन करती है। पाली की प्रमुख विशेषताएं।
पाली में वैदिक संस्कृत की पांच स्वर ध्वनियां लुप्त हो गई, री, री, ली, ऐ, औ। पाली में वैदिक संस्कृत के पांच व्यंजन लुप्त हो गए, श, ख, अह, विसर्ग, जिह्वामूली, उपमानीय। पाली में दो नए स्वर आए, ह्रस्व ए, ह्रस्व ओ। संस्कृत के ए, ए, औ, ओ हो गए। ड, ढ, ल, लह। संधियों में केवल तीन संधियां हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि, निगृहीत अनुस्वार संधि। पाली में हलंत शब्द नहीं है, केवल अजंत ही है। पाली में द्विवचन नहीं होता। शब्द रूपों में चतुर्थी और षष्ठी के रूप समान होते हैं। स्त्री प्रत्यय सात है, आ, ई, इनी, नी, आनी, उ, ती। पाली में 500 से अधिक धातुएं हैं, नौ गण हैं, अदादि गण और जुहतादि गण नहीं है। पाली में लेट लकार के रूप भी मिलते हैं, हनासी, दहासी। आत्मनेपद का प्रयोग प्रायः लुप्त हो गया, परस्मै पद शेष रहा। पाली में तद्भव शब्दों का आधिक्य है, तत्सम और देशज शब्द कम है। शिलालेखी प्राकृत। प्राचीन प्राकृत में अशोक के शिलालेखों की प्राकृत भी आती है, अतः इसे शिलालेखी प्राकृत भी कहते हैं। शिलालेखी प्राकृत को ही अशोकन प्राकृत, लाट प्राकृत भी कहते हैं। मध्यकालीन प्राकृत, द्वितीय प्राकृत। मध्यकालीन प्राकृत को साहित्यिक प्राकृत भी कहते हैं। सर्वप्रथम भरत मुनि ने प्राकृत भाषाओं के विषय में विचार किया है। उनके मतानुसार सात मुख्य प्राकृत हैं और सात गौण। मुख्य प्राकृत मागधी, अवंतीजा, प्राच्या, शौरसेनी, अर्धमागधी, बाहलिक, दाक्षिणात्य, महाराष्ट्री। फिर है गौड़ प्राकृत, इसमें होते हैं साबरी, आभीरी, चंडाली, सचरी, द्राविड़ी, उदस्ता, वनेचरी। प्राचीन प्राकृत वैयाकरण वररुचि ने चार प्राकृत मानी है, शौरसेनी, महाराष्ट्री, मागधी, पैचासी। मागधी के दो रूप हो गए, पहला मागधी, दूसरा अर्धमागधी। शौरसेनी, इसका क्षेत्र सूरसेन मथुरा के आसपास का प्रदेश था। इसका विकास पाली कालीन स्थानीय भाषा से हुआ। मध्य देश की भाषा थी। नाटकों में सर्वाधिक प्रयोग हुआ। स्त्रियों आदि का वार्तालाप शौरसेनी प्राकृत में ही होता था। शौरसेनी से वर्तमान हिंदी का विकास हुआ। राजशेखर कृत कर्पूर मंजरी का समस्त गद्य भाग शौरसेनी प्राकृत में है।
भास, कालिदास आदि के नाटकों में गद्य शौरसेनी में ही है। फिर है महाराष्ट्री, मूल स्थान महाराष्ट्र है, इससे ही मराठी भाषा का विकास हुआ। प्राकृत में सर्वाधिक साहित्य महाराष्ट्री में है। दंडी ने काव्यादर्श में महाराष्ट्री को सर्वश्रेष्ठ प्राकृत माना है। प्राकृत नाटकों में पद्य रचना महाराष्ट्री में है। महाराष्ट्री प्राकृत के प्रसिद्ध ग्रंथ हैं राजाहाल कृत गाहा सतसई गाथा सप्तशती, प्रवरसेन कृत रावण वहो सेतुबंध, वाक्पति कृत गवुडवहो गौडवध, जयबल्लभ कृत वज्जालग्न, हेमचंद्राचार्य कृत कुमारपाल चरित। कर्पूर मंजरी के पद महाराष्ट्री में हैं। भरत मुनि ने दाक्षिणात्य प्राकृत में महाराष्ट्री का निर्देश किया है। फिर है मागधी, यह मगध की भाषा थी। प्राचीनतम रूप अश्वघोष के नाटकों में मिलता है। लंका में पाली को मागधी कहते हैं। कालिदास के नाटकों में तथा शूद्रक के मृच्छकटिकम में मागधी का प्रयोग मिलता है। भरत के नाट्यशास्त्र के अनुसार अंतःपुर के नौकर, अश्वपालक आदि की भाषा मागधी थी। इसके तीन प्रकार मिलते हैं, शकारी, चंडाली, शाबरी। मागधी से ही भोजपुरी, मैथिली, बंगला, उड़िया, असमी विकसित हुई। अर्धमागधी, अर्धमागधी का क्षेत्र मागधी और शौरसेनी के मध्य में है। यह कोसल के समीपवर्ती क्षेत्र की भाषा थी। इसमें मागधी के गुण अधिक हैं और साथ ही शौरसेनी के भी, अतः इसे अर्धमागधी कहा जाता है। मागधी को ऋषि भाषा या आर्य भाषा भी कहते हैं। भगवान महावीर के सभी धर्मोपदेश इसी भाषा में हैं। अधिकांश जैन साहित्य इसी भाषा में है। इसमें गद्य और पद्य दोनों प्रकार का साहित्य है। आचार्य विश्वनाथ ने साहित्य दर्पण में इसे चेट, राजपुत्र एवं सेठों की भाषा बताया है। इसमें प्राचीनतम प्रयोग अश्वघोष के नाटकों में मिलता है। मुद्रा राक्षस और प्रबोध चंद्रोदय में अर्धमागधी का प्रयोग हुआ है। इससे पूर्वी हिंदी का विकास हुआ है। अगला है पैचासी। इसका क्षेत्र पश्चिमोत्तर भारत एवं अफगानिस्तान का क्षेत्र था। पैसाची को पैशाचिकी, भूत भाषा, भूत भाषित आदि भी कहते हैं। गुणाढ्य की प्रसिद्ध रचना बृहत कथा पैचासी प्राकृत में ही है। वर्तमान समय में इसका साहित्य नगण्य है। इसका विकसित रूप लहदा भाषा है।
तो इसका विकसित रूप लहंदा भाषा है। हेमचंद्रकृत कुमार पालित और काव्यानुशासन में तथा हम्मीर हम्मीर मद मर्दन नाटक में इसका प्रयोग मिलता है। राक्षस, पिचास, निम्न कोटि के पात्र, लोहार आदि इसी भाषा का प्रयोग करते थे। रक्षः पिशाचनी चेषु पैसाची द्वितयम भवेत। प्राकृत भाषाओं की सामान्य विशेषताएं। प्राकृत श्लिष्ट योगात्मक भाषा है। शब्द रूपों और धातु रूपों की संख्या प्राकृत में कम हो गई। शब्द रूप केवल तीन या चार प्रकार के रह गए। धातु के रूप भी प्रायः एक या दो प्रकार से चलने लगे। प्राकृत भाषा संयोगात्मक से वियोगात्मक की ओर अग्रसर हुई। प्राकृत भाषा में आत्मनेपद का अभाव हो गया। तद्भव शब्दों की संख्या प्राकृत में अधिक है, तत्सम शब्दों की कम। अपभ्रंश परकालीन प्राकृत तृतीय प्राकृत। अपभ्रंश शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग आचार्य व्याडि और पतंजलि ने किया है। भर्तृहरि, भामह, दंडी आदि ने भी अपभ्रंश का उल्लेख किया है। अपभ्रंश के सबसे प्राचीन उदाहरण भरत मुनि के नाट्यशास्त्र में मिलते हैं। दंडी के समय से इसका प्रयोग प्रारंभ हो गया था। अपभ्रंश साहित्य की प्रमुख रचनाएं निम्न हैं। हरिषेण कृत पौमचरियु, पुष्पदंत कृत महापुराण और जसहर चरियु, विद्यापति कृत कीर्तिलता, अद्दहमाण कृत संदेश रासक। अपभ्रंश की देशी भाषा देसी अपभ्रंश अवहट्ट भी कहते हैं। मार्कंडेय ने प्राकृत सर्वस्व में तीन अपभ्रंश माने हैं, नागर, उपनागर, ब्राचड। नागर गुजरात की अपभ्रंश, ब्राचड सिंधु की, उपनागर दोनों के मध्य की मानी जाती है। सामान्यतः सभी भाषा शास्त्रीय विद्वानों का मत है कि पांच प्राकृतों से ही अपभ्रंश का विकास हुआ है। तो इतनी चीजें आप लोग देख लीजिएगा। बाकी इसके कुछ और भी पॉइंट्स जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है उनको हम जल्द ही एकत्रित कर कर लेकर आएंगे। तब तक आप लोग इन सारे पॉइंट्स को देख लीजिए। ये सारे पॉइंट्स आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। video कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए नमः संस्कृताय, धन्यवाद।